CBSE term 2 के एग्ज़ाम आखिर कब होंगे? class 10, class 12 बहुत ज़्यादा बच्चे कंफ्यूज हैं कि आखिर उन्हें कितना एक्स्ट्रा टाइम मिलने वाला है। Term 2 के एग्ज़ाम कब होंगे? Term 1 का रिजल्ट अटका हुआ है। तो यहाँ पे हम क्लियर कर लेते हैं कि यार Term 2 के एग्ज़ाम कब तक हो सकते हैं cbse की तरफ से, क्योंकि देखिए cbse ना अभी खुद बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन में है। ये बात तो क्लियर है कि cbse एग्ज़ाम लेगा, लेकिन किस टाइम फ्रेम में लेगा ये चीज़ क्लियर नहीं है। और इसीलिए अभी तक cbse ने ना तो सैम्पल पेपर रिलीज़ किया है, ना ही Term 2 की डेट शीट के बारे में कोई भी गाइडलाइन जारी की है अब तक, क्योंकि cbse को भी 15 से 20 दिन पहले अपना डेट शीट रिलीज़ करना पड़ता है, शेड्यूल बनाना पड़ता है, पेपर सेट करने पड़ते हैं। पर cbse को भी पता है कि जो केसेस है इंडिया में उसके अकॉर्डिंग वो अभी कोई भी डेट अनाउंस नहीं कर सकता। ऐसे में जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, बच्चे हैं, वो आखिर कब तक तैयारी करें और कितनी डेट तक अपने सिलेबस को लेके चले कि हाँ हमारा ये टाइम फ्रेम होना चाहिए। तो मैं आपको एक, अ, अच्छा आइडिया दे दूंगी जिससे आपको एक बहुत ही क्लियर आइडिया हो जाएगा कि हाँ इतना टाइम हमारे पास है। सो, अगर हम कोविड केसेस की बात करें, cbse ने आपको सर्कुलर में बोला था कि हम लोग Term 2 का एग्जाम लेंगे मार्च एंड अप्रैल में। ओके, अगर हम प्रेजेंट टाइम में इस वक्त कोविड केसेस की बात करें इंडिया में तो बहुत ज़्यादा हाइक पे है और अभी ये जो राइज हो रहा है ना, इंक्रीज हो रहा है, ये अभी फैब में और ज़्यादा इंक्रीज होने वाला है। और cbse का एग्ज़ाम किसी एक स्टेट में नहीं होता, हर स्टेट का अपना बोर्ड होता है, बट cbse बोर्ड सभी स्टेट में चलता है, इंडिया से बाहर भी चलता है, ठीक है, इंटरनेशनली भी ये बोर्ड चलता है और सब जगह कोविड केसेस बढ़ रहे हैं। तो ऐसे में एक ऐसे टाइम पे एग्ज़ाम होगा जहाँ पे केसेस कम होने लग जाएं या सिचुएशन थोड़ी सी अप टू नॉर्मल हो जाए। तो फैब में आपके केसेस और ज़्यादा इंक्रीज होने वाले हैं, तो फैब में आपका एग्ज़ाम नहीं हो सकता, ठीक है। और फैब के बाद जस्ट मार्च में भी ऑफलाइन बेसिस पे एग्ज़ाम कंडक्ट कराना बहुत डिफिकल्ट है। तो यहाँ पे आप लोग मान सकते हैं 95% कि मार्च में पेपर नहीं होगा, ठीक है। Is that clear? 95% मैं आपको बोल सकती हूँ कि मार्च में पेपर नहीं होगा। cbse पेपर लेगी या नहीं लेगी? पेपर cbse बिल्कुल लेगी। cbse ने कहा है कि हम Term 2 का पेपर लेंगे, बच्चों का ऑफलाइन मोड में लेंगे और बच्चों को प्रॉपर मार्किंग दी जाएगी, क्योंकि बच्चों के करियर का सवाल होता है, स्ट्रीम सिलेक्शन करनी होती है, कॉलेज में एडमिशन करना होता है, ठीक है। तो ऐसे में लास्ट ईयर भी cbse ने कहा था एग्जाम तो हम लेंगे ही लेंगे, तो एग्ज़ाम तो लिया जाएगा, लेकिन आप लोग ये सोच समझ सकते हैं कि मार्च में आपका पेपर नहीं होने जा रहा। अब मार्च में नहीं होने जा रहा तो आपको थोड़ा एडिशनल टाइम मिल रहा है। फरवरी आपके पास क्लियर कट है, मार्च आपके पास क्लियर कट है। एग्ज़ाम जो होगा वो मार्च के बाद जैसी सिचुएशन होगी तब टाइम फ्रेम डिसाइड किया जाएगा। मार्च में मैं आपको गारंटी दे रही हूँ पेपर नहीं होगा। अप्रैल, मई, में हम जा सकते हैं एग्जाम के लिए। अगर आप लास्ट ईयर उठा के देखोगे तो पिछले साल यही ऐसा ही सिचुएशन था, तब CBSE ने बोला था टाइम फ्रेम आगे बढ़ा के CBSE मई जून में एग्जाम लेने को तैयार हो गई थी class 10 12 का, और ट्वेल्थ के बच्चों का तो एग्जाम जुलाई एंड अगस्त में भी लिया गया है। लास्ट तक बिल्कुल जुलाई और अगस्त तक CBSE ऑफलाइन पेपर करवाने को तैयार थी। तो CBSE वेट कर लेगी लेकिन पेपर करवाएगी। तो आप लोग ये मान के चलिए कि आपका पेपर अप्रैल से मई में हो सकता है। मई तो थोड़ा दूर हो गया, लेकिन आप लोग अप्रैल मान सकते हैं कि अप्रैल के एंड में अगर सिचुएशन अच्छा हो जाता है तो अप्रैल में अपने ही स्कूल में करवा ले या जैसे भी हो सके वैसे कंडक्ट करवा ले। मई भी हो सकता है, लेकिन आपके पास एक्स्ट्रा एक मंथ मिल रहा है आपको मार्च का। तो आपको तैयारी अपनी बनाए रखनी है, अच्छे से अच्छे तैयारी करनी है, प्लस पॉजिटिव माइंडसेट के साथ तैयारी करनी है, ऑफलाइन एग्जाम की तैयारी करनी है। मैंने आपको बताया कैसे तैयारी करनी है, पी वाई क्यू आपको सॉल्व करने हैं, देन आपको चैप्टर्स पे जाना है और अपनी तैयारी को बूस्ट रखिए। एग्जाम हंड्रेड परसेंट होगा CBSE बिल्कुल एंड तक। CBSE ने लास्ट ईयर भी बोला था, लास्ट में पीएम ने, जो मोदी जी थे, लास्ट में जाके class 12 का पेपर कैंसिल किया गया था, लेकिन पेपर इस साल कैंसिल नहीं होगा। CBSE का यही है कि हम पेपर कैंसिल नहीं करेंगे, जितना डिले करना पड़ा लेकिन एग्जाम लेंगे। तो आपको एग्जाम के लिए तैयार रहना है और आपको एक्स्ट्रा थोड़ा सा टाइम मिल जाएगा। सो, आपको कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट में शेयर करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।